Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं biz Tak, मैं हूं रजत देवगन। आज थी वीकली एक्सपायरी और हमने दिन भर बाजार को एक सुस्त चाल पकड़ते देखा, एक दायरे में फंसते देखा, लेकिन अंतिम सत्रों में हुआ है कमाल। देखिए, अंदेशा तो था क्योंकि इस हफ्ते ही बाजार ने बहुत जबरदस्त प्रदर्शन किया है और आज वीकली एक्सपायरी थी तो कहीं ना कहीं कमाल हो सकता था। आप देख रहे हैं biztak पे हमारी स्पेशल रिपोर्ट, लेकिन एक स्पेशल ऑफर है जो कि है 5paisa की ओर से, और उसके बारे में आपको जानकारी दे दें। ऑफर का नाम है life time zero brokerage. Download कीजिए 5paisa ऐप जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। टाइप कीजिए coupon code L N T two one zero zero और पाए एक्साइटिंग ऑफर्स। 5paisa के जरिए आप किसी भी इक्विटीज, Mutual Funds और I P Os में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अ, लेकिन इस ऑफर के बारे में आपको जानकारी थोड़ा और दे दें। इक्कीस सौ रुपये के बेनिफिट्स आपको मिलेंगे जिसमें दो चीज़ें शामिल हैं। पहला, आपको 25 दिन के लिए 100 रुपए का फ्री क्रेडिट मिलेगा जिसे आप स्टॉक्स खरीदने में इस्तेमाल कर सकते हैं, और दूसरा आपको मिलेंगे टॉप ब्रांड्स के 2000 रुपए के गिफ्ट वाउचर्स। तो देर मत कीजिए, डाउनलोड कीजिए 5paisa app, link description box में दिया है। टाइप कीजिए coupon code L N T two one zero zero और पाएं एक्साइटिंग ऑफर। और ये मूव आया 16,600 के लेवल के ऊपर की क्लोजिंग दिखा दी, तगड़ी चाल पकड़ ली थी बाजार ने अंतिम आधे घंटे में। और आज के दिन का जो हाई लग गया वो 16,626 का है। आज के दिन की क्लोजिंग 16,605 की है। 84 अंकों की मजबूती निफ्टी पे देखने को मिली और निफ्टी बैंक 228 अंक चढ़ गया। sensex में दो सौ चौरासी अंकों की बढ़त के साथ हुई है क्लोजिंग। तो बुल्स डोमिनेट कर रहे हैं इस समय market को। हुआ यह है कि पिछले कुछ दिनों का आप पैटर्न देखो एफ आई एस का, लगातार हर महीने बिकवाली करते चले जा रहे थे और कितने भयंकर क्वांटम के साथ 40,000 करोड़ 50,000 करोड़ की बिकवाली हर महीने एफ आई एस की ओर से निकली थी। लेकिन ये जो जुलाई महीना जा रहा है इसमें अब तक एफ आई एस के पहले आप फिगर्स देखिए, कैश market में मात्र 5,746 करोड़ रुपए की ही बिकवाली है, तो ये राहत है। और ऊपर से डी I S की 7,568 करोड़ रुपए की खरीदारी की फिगर है। एफ आई एस उतनी क्वांटम में नहीं बेच रहे हैं जितना हाल फिलहाल में महीने दर महीने बेचा है। इस हफ्ते के ही आंकड़े देखिए आप, इस हफ्ते एफ I S ने आज 1,799 करोड़ रुपए की कैश market में खरीदारी की है। कल 20 जुलाई को 1,780 करोड़ रुपए की खरीदारी की थी, 19 जुलाई 976 करोड़ रुपए की खरीदारी की थी और 18 जुलाई को 156 करोड़ रुपए की खरीदारी की थी। ये फिगर्स बहुत बड़े नहीं हैं, लेकिन जब से अर्निंग सीजन शुरू हुआ है तब से बिकवाली पर ब्रेक लगा दिया है एफ I S ने और इसके कारण आप देख रहे हो बाजार को बहुत सहारा मिला है। ये है तेजी का कारण। एडवांस डिक्लाइंस आज के सत्र में 42 शेयर्स निफ्टी के हरे निशान में बंद हुए हैं, 8 शेयर्स लाल निशान में बंद होते हुए नजर आए। जो चढ़ाव होता इंडसइंड बैंक सरप्राइज मूव था, नतीजों को पचाया बाजार ने और क्या दमदार एक्शन देखने को मिला। 8% की तेजी, बजाज फाइनेंस सवा तीन परसेंट चढ़ गया, टाटा कंज्यूमर 3% चढ़ा, यूपीएल, एल एन टी, इन स्टॉक्स में एक्शन स्ट्रांग था। निफ्टी लूजर्स में डॉक्टर रेड्डीज की पिटाई हुई, 2% ये नीचे आ गया। SBI life, कोटक बैंक, सिप्ला, इन स्टॉक्स पे दबाव देखने को मिला और रिलायंस इंडस्ट्रीज कल हैं कंपनी के नतीजे, उससे पहले फिसलता हुआ नजर आया आधे फीसदी।
सेक्टर स्पेसिफिक बैंकिंग और फाइनेंशियल्स का बोलबाला था आज के सत्र में। सरकारी बैंक्स में आईओबी चढ़ा, कैनरा बैंक चढ़ा तीन परसेंट से साढ़े तीन परसेंट दोनों स्टॉक्स में move. Central bank, bank of Maharashtra, UCO bank और बैंक ऑफ इंडिया जैसे स्टॉक्स में आज के सत्र में गेंस मिले हैं दो से ढाई परसेंट के। निजी क्षेत्र के बैंक्स में पार्टिसिपेशन इंडसइंड बैंक तो लीड कर ही रहा था, निफ्टी का टॉप गेनर है ये, लेकिन इसके बाद आरबीएल बैंक हाल फिलहाल में लोअर लेवल से बहुत तगड़ी रिकवरी दिखा दी है स्टॉक ने। रिकवरी है ये, मात्र रिकवरी है, चार परसेंट की तेजी आज के सत्र में बन गई। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक पौने तीन परसेंट चढ़ा है, फेडरल बैंक, एक्सिस बैंक जैसे स्ट्रक्चर्स और मजबूत होते हुए नजर आए। फाइनेंशियल्स जिसमें नंबर आया श्रीराम ट्रांसपोर्ट finance का, ये तो खैर लगातार गेन ही करता चला जा रहा है, आज भी साढ़े तीन परसेंट चढ़ा है। बजाज फाइनेंस एक और मजबूत स्ट्रक्चर है। बजाज फिनसर्व यहाँ पर भी आज एक्शन था, ढाई परसेंट से लगभग तीन परसेंट के रिटर्न्स दोनों ही स्टॉक्स में बने। चोला finance ढाई परसेंट चढ़ा है, मुथूट finance और पिरामल एंटरप्राइजेस जैसे स्ट्रक्चर्स मजबूत हुए। मीडिया में Sun TV, Dish TV, Zee entertainment ये कुछ ऐसे स्टॉक्स थे जो तेज थे। पीवीआर के नतीजे आए और घाटे से मुनाफे में company quarter on quarter basis पे आ गई और जैसी खबर आई थी वैसे ही एक स्पाइक अप देखा था पीवीआर में, उसके बाद थोड़ा कूल ऑफ हो गया, लेकिन कुल मिलाकर क्लोज टू क्लोज डेढ़ परसेंट उछला। आइनॉक्स लेजर भी डेढ़ परसेंट उछला। एफएमसीजी में मैकडॉवल का नंबर आया, सवा तीन परसेंट चढ़ गया। टाटा कंज्यूमर बहुत स्ट्रॉन्ग, हाल फिलहाल में क्या जबरदस्त चाल दिखाई है स्टॉक ने, आज भी तीन परसेंट चढ़ा है। मैरिको, डाबर पौने तीन परसेंट चढ़ गए, कोलगेट दो percent, Procter and Gamble hygiene and health care लगभग डेढ़ परसेंट चढ़ा है। और आईटीसी यहाँ हुआ है कमाल, क्योंकि 300 के लेवल के ऊपर निकल गया था आज के सत्र में। आज के दिन का हाई है 302 आईटीसी का, और जिस तरीके से 111वीं एनुअल जनरल मीटिंग में मैनेजमेंट ने कमेंट्री की है, आने वाले समय के लिए प्रॉस्पेक्ट्स बताए हैं आईटीसी के, डीमर्जर के ऊपर घोषणाएं की हैं कि हो सकता है कि होटल कारोबार का डीमर्जर हो और साथ ही साथ आईटी कंपनी को भी अलग से सेपरेटली लिस्ट कराने की योजना है। तो इन सभी मुद्दों को लेकर आईटी का स्टॉक हुआ, आईटीसी का स्टॉक हुआ गर्म और जोरदार तेजी यहां पर देखने को मिली। इसके अलावा कुछ और स्टॉक्स जहां पर आज के सत्र में हलचल थी उसमें था oil and gas, Aegis chemical लगभग 15 परसेंट के आसपास का रिटर्न डिलीवर कर गया। Adani total, BPCL, GAIL, HPCL, IGL जैसे स्टॉक्स में आज हरियाली देखने को मिली। शुगर स्टॉक्स आज एक के बाद एक इन स्टॉक्स में एक्शन इतना स्ट्रांग था क्योंकि यहां पर खबर ये डोमिनेट कर रही थी कि 10 लाख टन अभी जो सीलिंग लगा रखी है एक्सपोर्ट पे सरकार ने, उस सीलिंग को थोड़ा बढ़ा दिया जाए। तो उसके चलते आज ये अभी तक खबर नहीं आई, लेकिन स्टॉक्स ने इसको पहले ही बचाने की कोशिश की। Andhra sugar, Oudh sugar, Uttam sugar, Dhampur sugar, Ugar sugar, Shakti sugar, इन तमाम स्टॉक्स में गेन बहुत स्ट्रांग थे और चार परसेंट से साढ़े छह परसेंट के आसपास के रिटर्न्स डिलीवर कर गए। Pharma, Gland pharma, doctor Reddy, Strides pharma जैसे स्टॉक्स में आज मुनाफा वसूली हुई है और सबसे ज्यादा टूटा है ग्लैंड फार्मा। नतीजों के बाद एकदम से डेंट पड़ा है और पांच परसेंट के आसपास का गोता लगा गया। सिप्ला, जायडस लाइफ और टॉरेंट फार्मा जैसे स्ट्रक्चर्स आज कमजोर होते हुए नजर आए।
एफएनओ गेनर्स में आप टाटा कम्युनिकेशन को पाएंगे, 10% की तेजी बन गई, नतीजों का साफ तौर पे इंपैक्ट था। पहले ही टिक से इस stock में इतना जोरदार एक्शन आया, नतीजे बहुत बढ़िया लगे बाजार को और उसको आज stock ने डिस्काउंट किया है, अच्छी तेजी बन गई। इंडसइंड बैंक, एबीबी, मदरसन सुमी और दीपक नाइट्राइट जैसे स्टॉक्स डोमिनेट कर रहे थे आज वायदा कारोबार पे और यहां पर एक्शन बहुत स्ट्रांग था। 6% की तेजी के साथ दीपक नाइट्राइट बंद हुआ है और एबीबी इंडिया का stock लगभग पौने सात परसेंट उछलता हुआ नजर आया है। एफएनओ लूजर्स में आप पाएंगे क्रॉम्पटन ग्रीव्स कंज्यूमर को, डॉक्टर रेड्डीज को, ओएफएसएस को, वोल्टास और साथ साथ एमजीएल, ये हल्के हो गए। मिड कैप गेनर्स की सूची फिर से लंबी हो गई क्योंकि आज के सत्र में एक और इंपॉर्टेंट लेवल पार किया है निफ्टी ने 16,600 का, तो मिड कैप स्टॉक्स का तो बोलबाला है, साथ साथ ये भी चढ़ रहे हैं, वैल्यूएशन प्ले हो रहा है। हिंदुस्तान फूड्स 20% अपर सर्किट पर लॉक्ड, ऑन मोबाइल ग्लोबल साढ़े दस परसेंट चढ़ा, बोरोसिल लिमिटेड नौ परसेंट, कजारिया सवा सात परसेंट, केपीआर मिल धमाका हुआ है stock में पिछले दो दिनों से, क्या दमदार एक्शन में है। इसके अलावा प्रिकोल साढ़े छह परसेंट चढ़ा, जेटी ई के टी इंडिया लगभग साढ़े छह percent, R K forgings, Genus power, Rallis जैसे स्टॉक्स में आज के सत्र में एक्शन था। बीईएल साढ़े पांच परसेंट चढ़ा है, TCI express, Cummins, Aarti industries, Fortis जैसे स्टॉक्स पांच परसेंट से साढ़े पांच परसेंट चढ़े हैं। केमिकल स्टॉक्स का बोलबाला था आज के सत्र में। बाजार बंद होने के बाद एक नतीजे आए हैं, एसआरएफ के क्वार्टर वन के नतीजे दमदार हैं, बहुत ही बेहतरीन नतीजे एसआरएफ ने पेश किए हैं। नतीजे देखिए आप, मुनाफे की फिगर तीन सौ पचानवे करोड़ से बढ़कर छह सौ नौ करोड़, चौवन परसेंट का जंप है सालाना आधार पर। आय जो है वो दो हज़ार छह सौ निन्यानवे करोड़ से बढ़कर तीन हज़ार आठ सौ चौरानवे करोड़ के आसपास आई है, चौवालीस परसेंट की ग्रोथ दिखा गई। कामकाजी मुनाफा छह सौ इकहत्तर पॉइंट पांच करोड़ से बढ़कर नौ सौ चौरानवे पॉइंट नौ करोड़ रहा है, अड़तालीस परसेंट का जंप दिखा गया। तो हर पैरामीटर पे, ऑपरेशनल फ्रंट पे भी और मेन मुनाफे के फ्रंट पे भी बहुत दमदार नतीजे। मार्जिन चौबीस पॉइंट आठ परसेंट से बढ़कर पच्चीस पॉइंट पांच परसेंट। और आज केमिकल स्टॉक्स पे बेट लग गई, अच्छी तेजी में थे ऑलमोस्ट सभी स्टॉक्स। एक और ज़रूरी जानकारी दे दें आपको, और वो आरबीआई की तरफ से है कि ये जो एमपीसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक होनी थी अगस्त में, उसकी तारीख को बदल दिया गया है। पहले ये बैठक, अ, दो से चार अगस्त को होनी थी, अब इन तारीखों में बदलाव हो गया है और अब एमपीसी की जो बैठक होगी वो तीन से पाँच अगस्त को होगी। और उसके बाद देखते हैं कि इंटरेस्ट रेट्स पे क्या डिसीजन लेती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। तीन से पाँच अगस्त बहुत इंपॉर्टेंट तारीखें हैं इंडियन मार्केट्स के लिए। अब, अब आगे क्या होगा, देखिए यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने ब्याज दरों में इजाफा कर दिया है और ये एक्सपेक्टेड लाइंस पे ही था, पॉइंट फाइव परसेंट की इंटरेस्ट रेट्स में बढ़ोतरी कर दी गई है, उसका इंपैक्ट वर्ल्ड मार्केट्स पे देखने को मिलेगा। इंडियन मार्केट्स के लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि एफआईएस ने बिकवाली पर ब्रेक लगाया है और जैसे हमने आपको बताया इस हफ्ते का जो पैटर्न है वो खरीदारी की ओर है। एफआईएस का क्वांटम कम है लेकिन फिर भी खरीदारी कर रहे हैं, ये बहुत कुशन की बात है। साथ ही साथ हर गिरावट में खरीदना बेहतर स्ट्रैटेजी होगी और गिरावट बहुत ही कम समय के लिए मिल रही है, इनफैक्ट इंट्राडे में ही एब्जॉर्ब हो रही है। लेकिन देखते हैं वर्ल्ड मार्केट्स का बिहेवियर क्या होगा और बाजार के लिए निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं सोलह छह सौ पचास, सोलह सात सौ बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। सोलह सात सौ के ऊपर निकले तो एक और कमाल हो सकता है, एक इंपॉर्टेंट लेवल बाजार क्रॉस करेगा सोलह सात सौ अगर क्रॉस कर दिया तो।
तो अभी इंपॉर्टेंट लेवल्स के आसपास हैं, थोड़ा कॉशियस रहिए। बाजार पे ऑलरेडी मूव बहुत स्ट्रॉन्ग मिल चुका है, इंपॉर्टेंट नतीजे भी आने हैं, जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्रीज के नतीजे कल आएंगे। इसके अलावा Bandhan bank, Crompton Greaves, H D F C A M C, UltraTech जैसी कंपनी अपने नतीजे पेश करेंगी। तेईस जुलाई यानी कि शनिवार को आईसीआईसीआई बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक के नतीजे हैं। चौबीस जुलाई रविवार को इन्फोसिस के नतीजे आने हैं। लेकिन बाजार अपनी ही चाल पकड़े हुए है और जब तक एफ आई एस की बिकवाली की फिगर नहीं आती है और अगर खरीदारी बढ़ गई तो बाजार पे फिर से सरप्राइज मूव देखने को मिल सकता है। लेकिन हम फिर कहेंगे ऑलरेडी स्ट्रेच बहुत स्ट्रांग है, थोड़ा कॉशियस रहिए और डिप में खरीदारी करेंगे तो बेहतर रहेगा, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर में रहेगा।